हेलो दोस्तों, आज की इस hindi to english translation video में हमारा sentence है, हम kal film dekhane jayenge। Sentence के अंत में है जाएंगे। यदि sentence के अंत में क्रिया के साथ गा आगे गे आता है, इस तरह का sentence होता है future indefinite tense का। ये future indefinite का अफर्मेटिव sentence है, तो पहले सब्जेक्ट लिखेंगे हम की english वी, उसके बाद जब सब्जेक्ट आई और वी रहता है तो उसके साथ हेल्पिंग वर्ब शैल लगता है। उसके बाद होता है मेन वर्ब। मेन वर्ब इसमें जाएंगे, जाना की english गो। उसके बाद हम लिखेंगे इन्फिनेटिव वर्ब्स, यानी जो दूसरा वर्ब होता है। इसमें दूसरा वर्ब क्या है, dekhane jayenge यानी देखना। तो फिर मैं देखने के लिए देखना की english वॉच, तो पहले टू लगाएंगे, to watch, go to watch. देखिए दोनों वर्ब के बीच में आपको टू लगाना है। To connect the main verb to the infinitive verbs. उसके बाद हम लिखेंगे ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट sentence का film, तो film भी लिख सकते हैं और film को मूवी भी कर सकते हैं। तो हम लिखेंगे वॉच के बाद द मूवी, उसके बाद हम लिखेंगे कल की english, आने वाले कल की english tomorrow. We shall go to watch the movie tomorrow. हम kal film dekhane jayenge, इसकी english we shall go to watch the movie tomorrow. अगर यह sentence नेगेटिव होता, जैसे कि हम kal film dekhane nahi jayenge, इसकी english we shall not go to watch the movie tomorrow. अगर यह sentence इंटरोगेटिव होता, जैसे कि क्या हम kal film dekhane jayenge, तो यह क्या से शुरू होने वाला इंटरोगेटिव sentence है, तो क्या की english नहीं लिखेंगे, पहले हेल्पिंग वर्ब शैल, उसके बाद subject. Shall we go to watch the movie tomorrow. Future indefinite के ऐसे sentences में कुछ डाउट्स होते हैं, चलिए उसे भी हम समझ लेते हैं। जैसे कि इस sentence में शैल का प्रयोग हुआ है, तो बेसिक नियम से हमें यह सिखाया जाता है कि आई और वी के साथ हेल्पिंग वर्ब शैल लगता है, लेकिन आज के स्पोकन english में आई और वी के साथ विल का भी प्रयोग कर सकते हैं। I will go to watch the movie tomorrow. लेकिन अगर विल लगाते हैं तो इसका मतलब ये भी हो जाता है कि आप उस काम को डेफिनेटली करेंगे। विल लगाने से भी हो जाता है, और एक विल लगाने से ये नॉर्मल है कि आई और वी के साथ विल का भी प्रयोग होता है। एक ये हो गया। और एक डाउट है कि future indefinite tense के ऐसे sentences को present indefinite tense में भी कर सकते हैं, जैसे we go to watch the movie tomorrow. लेकिन इसका ये शर्त है कि ऐसे sentences यदि प्री प्लान्ड हो, फिक्स्ड हो या पब्लिकली अनाउंस्ड होता है, इस तरह के sentences को आप present indefinite tense में भी translate कर सकते हैं, लेकिन इसका शर्त वही होता है जो अभी हमने बताया। इसे हमने इस video में डिटेल में एक्सप्लेन किया है। इसकी लिंक आपको इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ क्लिक करके आप इस video को भी देख सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों इसी तरह के और भी hindi to english translation के नेक्स्ट video में नए sentence के साथ। तो इसी तरह के और भी hindi to english translation practice के लिए channel पर नए हैं तो channel को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.